हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहां पर करने जा रहे हैं एक बार फिर से जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे महत्वपूर्ण सवाल जो कि आपके दोस्तों SSC GD exam point of view से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के जो है गुड आफ्टरनून। जल्दी जल्दी से सभी लोग जुड़ जाएंगे और अपने दोस्तों के साथ इस सेशन के लिंक को शेयर कर देंगे, जिससे वो भी यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। यस, गुड आफ्टरनून सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। यस, सम्राट अशोक, प्रगति शर्मा जी, संगू, बलजीत, रोशनी, प्रसन्न, परिस्मिता, सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। और बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने दोस्तों ये रहा। अगर आप सही हैं तो कुछ और दोस्तों साबित करने की जरूरत नहीं है, कोशिश ना करो, बस सही बने रहो, जो है गवाही खुद वक्त देगा। तो बिल्कुल सही बात है, अगर आप सही हैं तो आपको कुछ भी नहीं करना है, अपना जो है वर्क करते चलिए, ठीक है। और जब समय आएगा डेफिनेटली जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो रिजल्ट खुद सबको बता देगा कि आपने कितनी मेहनत की है, ठीक है। और इसीलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे, जहां पर हम लोग करते हैं जीके जीएस के सवाल फॉर एसएससी सीजीएल और SSC GD, ठीक है। तो आप सीजीएल के लेवल के भी क्वेश्चन हम लोग इसमें कवर करेंगे, सीएचएसएल लेवल के और जो है जीडी लेवल के भी क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ, और एक बार फटाफट से क्या करेंगे सभी लोग, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे क्या पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं यहाँ पे पहले क्वेश्चन के लिए। तो यस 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 आ चुका है। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए कह रहे हैं abolition of title is a part of which fundamental right. कह रहे हैं कि उपाधियों का अंत जो है ये किस मौलिक जो है अधिकार का हिस्सा है। Right to equality, right to freedom, right against exploitation और कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, राइट टू इक्वलिटी, सामान जो है समानता का अधिकार। तो राइट टू इक्वलिटी जो लोग कह रहे हैं उनका यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल ये उठता है दोस्तों कि ये किस अनुच्छेद के जो है कवर करता है, तो अनुच्छेद चौदह से लेके जो है अठारह तक आपको इसमें जो है कवर किया जाता है, ठीक है। राइट टू फ्रीडम की अगर हम बात करते हैं तो ये अनुच्छेद जो है उन्नीस से लेके किसमें कवर किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना बाईस तक कवर किया जाता है। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन के अंदर कौन से आर्टिकल को कवर किया जाता है, तो आर्टिकल तेईस और चौबीस को कवर किया जाता है। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट में दोस्तों किसको कवर किया जाता है, तो आर्टिकल उनतीस और आर्टिकल तीस को कवर किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है।
अगर आपसे यह सवाल पूछा जाए कि दोस्तों जो है उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद के तहत कहा गया है, तो अनुच्छेद याद रखिएगा, अनुच्छेद हो जाएगा अठारह, अठारहवें अनुच्छेद में, आर्टिकल 18 में ये दोस्तों एबोल्यूशन ऑफ टाइटल कहा गया है। अब देखिए दोस्तों इसमें चौदह जो है किससे संबंधित है, तो ये कहा है इक्वलिटी बिफोर लॉ, मतलब कानून के नजर में सब एक बराबर हैं, ठीक है, कोई भी बड़ा कोई भी छोटा नहीं, कोई गरीब कोई रईस नहीं, कोई दोस्तों ऊंच नहीं कोई पात नहीं, यहां पे याद रखिएगा सब बराबर हैं, ऐसा कहा गया है। पंद्रहवें में क्या कहा गया है कि दोस्तों यहाँ पे जो भेदभाव होते हैं किसके आधार पर दोस्तों, लिंग के आधार पर, जाति के आधार पर, जो है दोस्तों जन्म स्थान के आधार पर, तो उसको क्या करना है, एलिमिनेट करना है, मतलब खत्म करना है। सोलहवां किससे रिलेटेड है, तो ये इक्वल अपॉर्चुनिटी, सभी को दोस्तों जो है बराबर अपॉर्चुनिटी देने की बात की गई है। और जो है सत्रहवां जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें दोस्तों कहा गया है अस्पृश्यता का उन्मूलन, मतलब जो है दोस्तों एबोलिशमेंट ऑफ एबोलिश एबोलिश ऑफ जो है अनटचेबिलिटी, मतलब अस्पृश्यता का उन्मूलन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहे हैं India test fired Agni five from the Abdul Kalam island of Odisha coast, what is the range of this missile. कह रहे हैं कि भारत ने जो है ओडिशा तट के जो है अब्दुल कलाम द्वीप से अग्नि पांच जो है उसका परीक्षण किया है, इस मिसाइल की कितनी रेंज है, क्या ये 2000, 3000, 4000 या 5000 से ऊपर? जो लोग कह रहे हैं वेरी गुड, यहां पे जो लोग कह रहे हैं 5000 उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा यहाँ पे? 5000 करेक्ट आंसर होगा, 2000 नहीं होगा, यहां पे करेक्ट आंसर होगा 5000, ये आपको ध्यान रखना है। कितना है? ओवर 5000 किलोमीटर, ठीक है। अच्छा, अब यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है, उड़ीसा के जो है मुख्यमंत्री कौन है, तो नवीन पटनायक जी हैं। कौन है? नवीन पटनायक जी हैं, ये याद रखिएगा। और हाल ही में यहाँ पे गवर्नर बने 2023 में, ठीक है, और वो कौन बने, तो रघुबर दास जी बने। कौन बने? रघुबर दास जी बने, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए इसी तरीके से आपसे कई बार मिलिट्री एक्सरसाइज पूछ ली जाती है, तो आज मैं दोस्तों शाम को जो आपकी क्लास होगी छह बजे, ठीक है, फाइव मिनट शो में मैं आपके लिए लेकर आऊंगा दो, दोस्तों आज इंपॉर्टेंट जो है अपॉइंटमेंट, इसके बाद जो है दोस्तों मैं आपके लिए डिफेंस एक्सरसाइज लेकर आऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, देखिए यहाँ पे Krishna Attam is a famous dance of which of the following state. कह रहे हैं दोस्तों कृष्ण अट्टम जो है निम्नलिखित में से किस राज्य का एक प्रसिद्ध नृत्य है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका और केरला। कहां का है कृष्ण अट्टम? कह रहे सर होना चाहिए। बहुत बढ़िया Pragati, Sakshi, Rahul, Jayashree, very good. Correct answer यहां पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, केरला का हो जाएगा। देखिए केरला का क्लासिकल डांस की अगर मैं बात करता हूं, क्लासिकल डांस मतलब होता है, हिंदी में कहते हैं शास्त्रीय नृत्य, ठीक है। तो शास्त्रीय नृत्य कौन सा है, तो आपको ध्यान रखना है कथकली, ठीक है, कथकली और मोहिनीअट्टम, क्या बोलते हैं, मोहिनीअट्टम, ये भी आपको ध्यान रखना है।
अगर आपसे फोक डांस पूछे जाएगा, फोक डांस को हिंदी में क्या कहते हैं? लोक नृत्य। लोक नृत्य पूछेंगे तो छखियार कुट्ठू क्या हो जाएगा? छखियार कुट्ठू हो जाएगा, ठीक है। उत्तम थुल्लल हो जाएगा, क्या हो जाएगा? उत्तम थुल्लल, ठीक है, उत्तम थुल्लल, ठीक है। कोटियट्टम, कौन सा? कोटियट्टम, ठीक है। ये सारे डांस कहाँ के हैं? तो दोस्तों ये केरला के हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़े, चलिए एएसआर आपका कमेंट शो कर रहा है, बिल्कुल शो कर रहा है आपका कमेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। अगला question, in which state of India is Nuakhai, Nuakhai festival celebrated? कह रहे हैं कि नुआखई जो है उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? बिहार, असम, उड़ीसा और जो है तमिलनाडु। कहां पे मनाया जाता है? उड़ीसा। उड़ीसा जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे? उड़ीसा करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखिएगा। देखिए नुआखाई की बात करें, ठीक है, या फिर दलखई की बात करें, किसकी? दलखई की बात करें, पायका की बात करें, किसकी? पायका, ठीक है। फिर आपसे पूछ लिया जाएगा यहाँ पे घुमुरा, क्या? घुमुरा, ये सारे के सारे जो है दोस्तों कहाँ के हैं? ये उड़ीसा का है, ये आपको ध्यान रखना है। नुआखई और दलखई ये त्योहार है, फेस्टिवल है, और पायका और जो घुमुरा है ये डांस है। क्या है? ये डांस है, नृत्य है, ये आपको ध्यान रखना है। और उड़ीसा में दोस्तों एक शास्त्रीय नृत्य परफॉर्म किया जाता है जो है उड़ीसी। क्या है? उड़ीसी है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चले आगे। अच्छा दोस्तों उड़ीसा के ही दोस्तों जो आ, मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक दोस्तों योजना शुरू की थी, ठीक है, मोघर, क्या? मोघर योजना, ठीक है। तो आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछा जाए कि मोघर योजना किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो उड़ीसा सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। आपके एग्जाम में पूछा गया था कि जगन्नाथ यात्रा, देखिए जगन्नाथ यात्रा कहां से निकलती है, तो जगन्नाथ यात्रा जो है उड़ीसा में निकलती है, ठीक है। और इस समय जो दोस्तों डांस परफॉर्म किया जाता है जगन्नाथ यात्रा निकालते समय, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है गोतीपुआ डांस। क्या कहते हैं? गोतीपुआ डांस कहते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन आपके एसएससी में पूछा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, blue baby syndrome is a disease caused by which of the following. कह रहे हैं देखिए ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है एक बीमारी है जो निम्नलिखित में से किसकी वजह से होता है? मरकरी, नाइट्रेट, लेड और जो है दोस्तों यहाँ पे आर्सेनिक, किसकी वजह से होता है? नाइट्रेट कह रहे हैं साक्षी, राहुल, अखिल, शिप्रा, लोबजैंग, बहुत बढ़िया। जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए नाइट्रेट, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक डिसीज होती है जिसका नाम है इतई इतई, ठीक है, इतई इतई, इसी को हम लोग कहते हैं आउच आउच बीमारी। क्या है? आउच आउच, ठीक है। ये शक्ति कपूर वाला आउच आउच नहीं है, नहीं तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ये किसकी वजह से होता है? तो कैडमियम की वजह से होता है। क्या? जल्दी से बताइए, अच्छा, मरकरी की वजह से क्या होता है? मीना माटा। मीना माटा दोस्तों एक डिसीज है जो कि किसकी वजह से होता है? तो मरकरी की वजह से होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। लेड की वजह से क्या होता है? एक प्लम्बिन बीमारी होती है, प्लम्बिन, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए NNP at the market price plus depreciation minus net indirect taxes equals to, यहां पर आपको इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन दिया है कि बाजार कीमतों पर एनएनपी, एनएनपी का मतलब क्या है? नेट नेशनल प्रोडक्ट प्लस हास्य, हास्य मतलब डेप्रिसिएशन माइनस शुद्ध अप्रत्यक्ष कर किसके बराबर होगा? क्या ये GNP at market price, NNI at market price, GNP at factor cost और जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट। क्या होगा यहां पे? कह रहे सर जीडीपी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर जीएनपी होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे जो लोग ऑप्शन नंबर कह रहे हैं सी, उनका करेक्ट होगा। जब भी फॉर्मूले में एनएनपी आ गया तो दोस्तों डी तो कभी आएगा ही नहीं, जीडीपी आएगा ही नहीं, जीएनपी ही आएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है, जीएनपी याद रखिएगा। एनएनपी जब भी निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, जीएनपी में से जो है माइनस कर देते हैं डेप्रिसिएशन को, तो एनएनपी निकल आता है। और जब दोस्तों एनडीपी निकालना होता है, एनडीपी, तो हम लोग क्या करते हैं, जीडीपी में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर देते हैं, ये ध्यान रखिएगा, इस तरीके से निकल कर आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए according to the 2011 census the state with the maximum female literacy is, कह रहे हैं वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? क्या वो तमिलनाडु है, त्रिपुरा है, केरला है और आंध्र प्रदेश है? कौन सा है? कह रहे सर केरला होना चाहिए, केरला केरला, तो जो लोग यहाँ पे केरला कह रहे हैं उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। केरला का साक्षरता दर जो है वो दोस्तों चौरानवे प्रतिशत, ठीक है। भारत की अगर हम बात करें साक्षरता दर, तो याद रखिएगा भारत की साक्षरता दर कितनी, चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत। पुरुषों की जो है दोस्तों अगर हम बात करें तो कितनी है, तो बयासी प्रतिशत, और महिलाओं की जो है ये पैंसठ प्रतिशत। अच्छा मुझे एक बात बताएंगे, अभी अखबारों में आप लोगों ने देखा होगा, एक न्यूज में आया था, ठीक है, समाचार में आपको पता होगा कि आजादी के समय नौ प्रतिशत जो है साक्षरता दर थी महिलाओं की, अब वो बढ़कर कितनी हो गई है वो आपको बताना है। ये आपके लिए होमवर्क नंबर वन है, ठीक है, ये न्यूज में था, ये आपको याद रखना है, homework number one comment box में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। अगला सवाल आपके लिए ये रहा। यहां पे क्या कह रहे हैं, what is the length of the Indian border with Afghanistan. कह रहे हैं कि अफगानिस्तान के साथ भारतीय सीमा की जो है लंबाई कितनी है, छह सौ एक है, एक सौ छह है, सात सौ पचपन है और पांच सौ पचहत्तर है। जल्दी से बताइए।
यहां पे कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर 106, 106, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा 106 हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, सभी लोग मुझे बताएंगे। अफगानिस्तान इंडिया बॉर्डर को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो इसको हम लोग जानते हैं डूरंड लाइन के नाम से। किस नाम से? डूरंड लाइन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाएगा कि इंडिया और बांग्लादेश भी तो दोस्तों सीमा साझा करते हैं, तो वो कितना करते हैं? तो चार हजार छियानवे किलोमीटर करते हैं। देखिए इंडिया और चाइना भी जो है सीमा साझा करते हैं, कितना करते हैं? 3448 किलोमीटर, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान भी सीमा साझा करते हैं, कितना करते हैं? 3343 किलोमीटर, ठीक है। इंडिया और नेपाल भी जो है दोस्तों सीमा साझा करते हैं, वो लगभग 1700 किलोमीटर, अप्रोक्सीमेटली 1700। इंडिया और म्यांमार अगर आपसे पूछा जाएगा कितना करते हैं, तो इंडिया और म्यांमार याद रखिएगा लगभग 1600 किलोमीटर, 1600 प्लस किलोमीटर जो है सीमा साझा करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगला आपके लिए दोस्तों ये रहा अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है? The colour of the rupees 500 Mahatma Gandhi series note is. देखिए 500 रुपए के महात्मा गांधी जो है श्रृंखला के नोट का रंग क्या है? Greenish yellow, stone grey, bright yellow और लेवेंडर। कौन सा कलर है फटाफट से बताइए जल्दी जल्दी से। ग्रे कह रहे हैं, ग्रीनिश येलो कुछ लोग कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? बोलेंगे स्टोन ग्रे कलर का है, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं ये? 500 नोट की बात कर रहे हैं। 500 का नोट अगर आप देखोगे तो आपको वो स्टोन ग्रे कलर का दिखाई देता है। अब ऐसा ना हो कि 500 का नोट निकाल कर आप देखो पहले, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़े। मैकमोहन लाइन इंडिया चाइना के बीच में है, रेडक्लिफ लाइन जो है दोस्तों इंडिया और जो है पाकिस्तान के बीच में है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, anti defection law was passed by the parliament by which constitutional amendment act? करें संसद ने किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा दल बदल विरोधी कानून पारित किया गया? चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन, बावनवां संवैधानिक संशोधन, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन और इकसठवां संवैधानिक संशोधन। कौन सा हो जाएगा? कह रहे सर होना चाहिए यहां पर बावनवा, बावनवा जो लोग कह रहे बावनवा उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। और ये कब आया था? ये आया था 1985 में, 1985 में आया था, जिसने दोस्तों 10वीं अनुसूची को ऐड किया था। किसको ऐड किया था? टेंथ स्केड्यूल को ऐड किया था। और 10वीं अनुसूची में क्या दिया गया है? तो एंटी डिफेक्शन लॉ, मतलब यहां पर दल बदल विरोध कानून। अच्छा, चौवालीसवां जो है दोस्तों संवैधानिक संशोधन कब आया? 1978 में आया। और इसी ने जो है दोस्तों राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट से उठाकर लीगल राइट में पटक दिया, ठीक है, ये याद रखिएगा। बयालीसवां संवैधानिक संशोधन आया था उन्नीस में, जिसको हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं। इंग्लिश में मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, हिंदी में लघु संविधान कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इकसठवां संवैधानिक संशोधन ये कब आया था, सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, जिसके तहत ये कहा गया था कि 21 साल के जो है दोस्तों वोट करने वाले अब 18 साल के कर सकते हैं, मतलब 21 से 18 कर दी गई थी, ठीक है। ये आया था 1989 में, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल यहां कह रहे हैं the given reaction is an example of. आपको यहां पर एक रिएक्शन दी गई है, ठीक है, एक आपको यहां पर जो है अभिक्रिया दी गई है और आपको बताना है ये किसका उदाहरण है, ठीक है। कह रहे हैं metal displacement reaction, non metal displacement reaction, photochemical reaction और एक्सोथर्मिक रिएक्शन। किस प्रकार का ये रिएक्शन आपको देखने को मिल रहा है? कह रहे सर एक्सोथर्मिक होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ऑप्शन नंबर यहां पर, तो करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर होगा आपका one, metal displacement reaction correct answer हो जाएगा। अब मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कैसे हुआ ये देखिए, देखिए कॉपर सल्फेट था, ठीक है, यहां पर मैंने किसके साथ रिएक्शन कराई, जिंक के साथ। इसने क्या किया, जिंक ने कॉपर को हटा दिया, ठीक है, copper is also a metal, तो वो मेटल को क्या कर रहा है, रिप्लेस कर रहा है। डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं है दोस्तों, डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं है, जेडन के साथ कोई और थोड़ी है कि दोनों एक दूसरे को रिप्लेस कर रहे हैं, ये दोस्तों डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं है, ध्यान रखिएगा। सिर्फ जेडन ने क्या किया, सीयू की रिप्लेस ले ली और ZnSO4 बना लिया, इसको हम लोग कहेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, मेटल लगा दिया है और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए single displacement reaction. India innovation index report 2022 was released by which of the following? कह रहे हैं दोस्तों भारत नवाचार सूचकांक रिपोर्ट 2022 निम्नलिखित से किसके द्वारा जो है जारी किया गया था? क्या ये department of science and technology, council of scientific and industrial research, NITI Aayog और इंडियन साइंस कांग्रेस एसोसिएशन? क्या होगा जल्दी से बताइए। कह रहे सर नीति आयोग, नीति आयोग होना चाहिए, ओके। सर एक्सो में क्या होता है, एक्सो में दोस्तों कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है और उसमें हीट निकलती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है, कॉम्बिनेशन में हीट निकलेगी और उसी को हम कहेंगे एक्सोथर्मिक। चलिए करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे होगा नीति आयोग। अब नीति आयोग कब आया, ये 1 जनवरी 2015 को आया। अच्छा ये किस प्रकार का निकाय है, तो ये स्टैचुरी है। क्या है, स्टैचुरी बॉडी है, ये ध्यान रखिएगा। कैसा है, स्टैचुरी बॉडी। स्टैचुरी बॉडी क्या होता है, जिसको दोस्तों अधिनियम के तहत लाया गया हो, एक्ट के तहत लाया गया हो, लेकिन हमारे भारतीय संविधान में ना मेंशन हो, उसको हम कहते हैं स्टैचुरी बॉडी, ठीक है। इसके दोस्तों चेयरमैन कौन होते हैं, तो इसके चेयरमैन होते हैं प्रधानमंत्री और अभी है नरेंद्र मोदी जी। वाइस चेयरमैन कौन है, तो बीवीआर सुब्रमण्यम। कौन है, बीवीआर, सॉरी यहां पर, यहां पे सीईओ है, सीईओ है जो है ये बीवीआर सुब्रमण्यम है, ये ध्यान रखिएगा सुब्रमण्यम, ठीक है। और वाइस चेयरमैन जो है वो है सुमन बेरी। कौन है, वाइस चेयरमैन सुमन बेरी है, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा।
अब देखिए दोस्तों यहां पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, who is known as Napoleon of India? Bharat का नेपोलियन जो है किसे कहा जाता है? क्या ये अकबर, मलिक अंबर, चंद्रगुप्त मौर्य या फिर समुद्रगुप्त? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे sir D option, D option, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। समुद्रगुप्त की बात करें तो दोस्तों इसको कविराज भी कहा गया है, कविराज भी कहा गया है, ये ध्यान रखिएगा। इसी को इंडियन नेपोलियन कहा गया है। क्या कहा गया है? इंडियन नेपोलियन। और इंडियन नेपोलियन किसने कहा था? तो ये वी ए स्मिथ ने कहा था, ठीक है। अब कई बार मुझसे ये कहते लोग कि सर नेपोलियन तो बाद में आया था, समुद्रगुप्त तो पहले आ गए थे, तो कैसे कंपैरिजन किया इधर पे? तो देखिए जो कंपैरिजन किया वो वी ए स्मिथ ने कहा, ये दोस्तों एक स्कॉलर थे और इन्होंने भी दोस्तों बाद में कंपेरिजन किया, तो ये नेपोलियन को जानते थे तो नेपोलियन से कंपेरिजन किया, ठीक है, इसलिए यहां पर ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए यहां पे बात करते हैं कि इन्होंने दोस्तों एक कॉइन निकाला था, गोल्ड कॉइन, जिसको हम लोग किंग क्वीन कॉइन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? किंग क्वीन कॉइन भी कहते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इन्होंने जो कॉइन रिलीज किए थे उसमें दोस्तों ये एक वाद्ययंत्र बजाते हुए दिखे थे और वो वाद्ययंत्र था वीणा। कौन सा था वाद्ययंत्र? वीणा था। तो आपसे पूछा जाता है कि दोस्तों जो गुप्त गुप्त साम्राज्य के समय में जो सिक्के पाए गए थे उसमें वीणा बजाते हुए कौन से राजा पाए गए? तो समुद्रगुप्त पाए गए थे, ये ध्यान रख लीजिएगा, आपसे पूछ लिया जाता है, ठीक है। अच्छा अच्छा, सभी लोग बताएंगे कि दोस्तों किस राजा को, किस किंग को शिलादित्य के नाम से जाना जाता था? शिलादित्य, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, देखता हूं कितने लोग बता रहे हैं, ठीक है, फटाफट से बताएंगे किस राजा को, ध्यान से सुनिएगा, किस राजा को शिलादित्य के नाम से जाना जाता था, फटाफट से। ब्लैक शाइन, क्या बात है, यहां पे श्याम सिंह ने आंसर दिया है, फिर उसके बाद शमका जी ने आंसर दिया है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। जो लोग कह रहे हैं यहां पर होना चाहिए हर्षवर्धन, उनका बिल्कुल सही हो जाएगा। हर्षवर्धन को दोस्तों किस नाम से जाना जाता था? शिलादित्य के नाम से जाना जाता था। अच्छा, किसको दोस्तों विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता था? ऐसे भी तो क्वेश्चन पूछते हैं कि विक्रमादित्य के नाम से किसे जाना जाता था? तो विक्रमादित्य के नाम से चंद्रगुप्त द्वितीय को जाना जाता था। अच्छा, महेंद्र आदित्य के नाम से किसे जानते थे? ये आप लोग क्वेश्चन लिख लीजिए होमवर्क में, ठीक है। महेंद्र आदित्य के नाम से किसे जाना जाता था? ये भी दोस्तों गुप्त जो है साम्राज्य के राजा थे, ठीक है, ये आपको बताना है। अच्छा, एक पूछेंगे महाराजा धीराजा के नाम से किसे, महाराजा धीराजा की उपाधि किसने ली? महाराजा धीराजा, तो वो थे चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। तो गलती मत करिएगा, आपको महेंद्र आदित्य बताना है किसको कहा जाता था, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, अच्छा यहां पे देखिए चंद्रगुप्त मौर्य है, तो इनको यूनानी क्या कहते थे? सेंड्रोकोटस। क्या कहते थे? सेंड्रोकोटस, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, सेंड्रोकोटस, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं अमित्रोघेट, या अम, ठीक है, अमित्रो घेत या फिर अमित्रो चैट भी कहते हैं, ठीक है। और ये यूनानी के द्वारा किसको कहा गया था? तो बिंदुसार को, ठीक है, मतलब दुश्मनों को मारने वाला, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, मलिक अंबर दोस्तों किस, ये ध्यान सुनिएगा, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके लिए, एक्स्ट्रा क्वेश्चन है ये। मलिक अंबर ने किस शहर की स्थापना की थी? फिर से मैं बोल दूं, होमवर्क नंबर टू लिख लीजिए फिर से, ठीक है, होमवर्क नंबर टू, मलिक अंबर ने किस जो है दोस्तों शहर की स्थापना की थी, ये आपको बताना है, ठीक है। अब देखिए शर्मा जी थोड़ा सा करेक्ट जा रहे हैं, लेकिन मैंने शहर बोला है, मैंने राज्य नहीं बोला है, मैंने शहर बोला है, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, Switzerland tourism has appointed dash as its friendship, ठीक है, friendship ambassador to showcase and promote location in the country to India traveller. कह रहे हैं स्विट्जरलैंड पर्यटन ने भारतीय यात्रियों को देश में स्थानों को प्रदर्शित करने और बढ़ावा देने के लिए डैश को अपना राजदूत नियुक्त किया है, ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। क्या वो विराट कोहली है, नीरज चोपड़ा है, साक्षी मलिक है और बजरंग पुनिया है? कौन है दोस्तों? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए नीरज चोपड़ा जी, तो गोल्डन बॉय, सब लोग कह रहे सर गोल्डन बॉय, तो बिल्कुल correct answer, golden boy correct answer होंगे। इनको गोल्डन बॉय के नाम से जाना जाता है। इन्होंने दोस्तों गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में, W A C world athletic championship में। उसके अलावा 2020 टोक्यो ओलंपिक में भी इन्होंने जो है दोस्तों गोल्ड जीता। उसके अलावा आपको याद रखना है डायमंड लीग में भी इन्होंने दोस्तों यहां पर पदक जीता, ठीक है। नीरज चोपड़ा जी किससे संबंधित हैं? ये जैवलिन थ्रो से संबंधित है। किससे? भाला फेंक से संबंधित है, ये याद रखिएगा। और दोस्तों आपको ये भी याद रखना है 2023 में इनको विशिष्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया, विशिष्ट सेवा पुरस्कार से सम्मानित किए गए, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, अच्छा दोस्तों एक महिला है जो कि दोस्तों भाला फेंक से संबंधित है, बड़ी न्यूज में रही थी और उन्होंने एशियन गेम में स्वर्ण पदक जीता था। सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइए, एशियन गेम जो अभी हुए थे उसमें एक दोस्तों महिला जो कि जैवलिन थ्रो से रिलेटेड है, वो उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, क्या नाम है? भवानी देवी तो फेंसिंग से है सुमन जी, भवानी देवी तो जो है तलवारबाजी करती है। मैंने आपसे कहा भाला फेंक से, तो भाला फेंक से दोस्तों कौन हो जाएंगी? अनुरानी। कौन हो जाएंगी? अनुरानी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा। देखिए, Ibrahim Lodi was defeated by dash in the battle of Panipat. कह रहे हैं पानीपत की लड़ाई में इब्राहिम लोधी डैश से हार गए। किससे हार गया था? हुमायूं, बाबर, औरंगजेब और अकबर। फटाफट से बताइए। कह रहे सर बाबर, बाबर यहां पर करेक्ट आंसर होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? बाबर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। देखिए इब्राहिम लोधी की बात करें तो ये लोधी वंश का राजा था। कौन से वंश का राजा था? लोधी डायनेस्टी का। और लोधी डायनेस्टी ने कब से कब तक राज किया था? तो इन्होंने राज किया था चौदह सौ इक्यावन से लेके पंद्रह सौ तक। इसका संस्थापक फाउंडर कौन था? फाउंडर मतलब संस्थापक, तो बहलोल लोधी। कौन था? बहलोल लोधी था, ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद दोस्तों एक फेमस राजा इसका था सिकंदर लोधी। कौन? सिकंदर लोधी बहुत फेमस था। सिकंदर लोधी फेमस इसलिए था क्योंकि उसने आगरा को बसाया था। किसको? आगरा शहर जो है उसको दोस्तों स्थापित किया था, ये आपको ध्यान रखना है। इब्राहिम लोधी जो है दोस्तों ये क्या करता है, 1526 में लड़ाई लड़ता है, ठीक है, किसके साथ? बाबर के साथ, पानीपत के युद्ध में, और यह हार जाता है और इसका मकबरा यहीं पर बना दिया जाता है। आपके एग्जाम में पूछा गया कि इब्राहिम लोधी का मकबरा कहां पर है, तो पानीपत आपको बताना था। एसएससी का ये क्वेश्चन है आपके लिए। अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि बाबर को दोस्तों भारत में बुलाया किसने, इनवाइट किसने किया था, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, और वो इब्राहिम लोधी का भाई था जिसने बुलाया था, उसका नाम क्या था, फटाफट से बताइए जल्दी जल्दी से। हाँ, डबल डोम सिस्टम भी दोस्तों यहां पर लोधी लेकर आए, लोधी डायनेस्टी। कह रहे सर यहां पर होना चाहिए दौलत खान, बिल्कुल दौलत खान किसने बुलाया था? दौलत खान ने बुलाया था, और दौलत खान इब्राहिम लोधी का भाई था और इसी ने बुलाया था कि हराने के लिए इसको, ठीक है। आप देख लीजिए भाई भाई का दुश्मन था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इससे अच्छा दोस्त होते हैं, दोस्त कभी लड़ते नहीं, ठीक है। On on which river Hirakud dam is situated, कह रहे हैं दोस्तों हीराकुड बांध जो है किस नदी पर स्थित है? क्या वो मेघना है, महानदी है, कृष्णा है और कावेरी है? जल्दी से बताइए। कह रहे सर महानदी, महानदी, तो जो लोग महानदी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर कावेरी नहीं होगा, कावेरी नहीं होगा, महानदी जो है करेक्ट आंसर होगा। ये भारत की सबसे लंबी लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। लार्जेस्ट डैम अगर कभी आपसे पूछा जाए तो लार्जेस्ट मतलब बड़ा, ठीक है, लॉन्गेस्ट मतलब होता है लंबा, ठीक है, लंबा बांध, तो आपको ध्यान रखना है बड़ा बांध जो है वो भाखरा नांगल है। कौन सा है? भाखरा नांगल। और भाखरा नांगल कौन से नदी पर है? तो सतलज नदी पर है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर ऊंचा बांध पूछा जाए मतलब हाईएस्ट डैम, ठीक है, क्या पूछा जाएगा? हाईएस्ट डैम कौन सा है? तो आप क्या कहोगे? हाईएस्ट डैम जो है वो तेहरी है, तेहरी बांध। और तेहरी बांध कौन सी नदी पर है? तो भागीरथी रिवर पे है। किस पे है? भागीरथी पे, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़े, अगले सवाल बढ़ेंगे। 190 लोग लाइव हैं, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए 250 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। यहां पे कह रहे हैं Mount Everest the highest peak in the world is located between dash. कह रहे हैं विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो है माउंट एवरेस्ट वो डैश के बीच में स्थित है। इंडिया और नेपाल, इंडिया और भूटान, नेपाल और तिब्बत, और इनमें से कोई भी नहीं। जल्दी से बताइए। कह रहे सर इंडिया और नेपाल होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? नेपाल और तिब्बत। एक बात बताइए मुझे, नेपाल ये है, ठीक है, नेपाल ये है, इंडिया ये है, ठीक है, इस तरीके से इंडिया है, ठीक है, यहां पे ऐसे, ठीक है, इंडिया है। अब यहां पे तिब्बत है, ठीक है, यहां पे हिमालय है, तो बताइए किसके किसके बीच में है? इंडिया और नेपाल के बीच में कैसे हो गया? ये दोस्तों नेपाल और तिब्बत के बीच में नहीं हुआ, इंडिया तो यहां पर है ना दोस्तों, इंडिया ये है, तिब्बत ये है, हिमालय ये है। इस साइड होता तो हम कहते कि इंडिया और दोस्तों नेपाल के बीच में है, तो गलती नहीं करनी है। नेपाल और तिब्बत के बीच में जो है आपको मिलेगा माउंट एवरेस्ट। और मैं आपको बता दूं माउंट एवरेस्ट जो है इसको नेपाल में कहा जाता है सागर माथा। क्या कहते हैं? सागर माथा के नाम से जाना जाता है, जिसकी हाइट जो है आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह आठ छह मीटर है, eight thousand eight hundred forty eight point eight six metre है। और ये दोस्तों एक यंग फोल्ड माउंटेन है। क्या है ये? एक यंग फोल्ड माउंटेन है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, यहां पे देखिए, name the British governor general who introduced railway in India. Bharat में रेलवे की शुरुआत करने वाले ब्रिटिश गवर्नर जनरल का नाम बताइए। क्या वो Lord Auckland, Sir Charles Metcalfe, Lord Hastings और लॉर्ड डलहौजी? क्या होगा यहां पे? लॉर्ड डलहौजी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए सीजीएल में सवाल यह पूछा गया कि पहली ट्रेन जो चली थी वो बॉम्बे से थाने चली थी, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कितना किलोमीटर कवर किया था? तो 34 किलोमीटर। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, ये याद रखिएगा, ठीक है। हो सकता है आने वाले समय में आपसे ये पूछा जाए कि इसमें कितनी बोगी लगी थी, तो 14 बोगी लगी थी, 14 कैरेजेस लगे थे। कितने पैसेंजर बैठे थे? तो 400 पैसेंजर बैठे थे। कितने? 400 पैसेंजर बैठे थे। कितने इंजन इसको खींच रहे थे इस ट्रेन को? तो 3 इंजन खींच रहे थे, और 3 इंजन कौन से थे? एस एस एस। अब ये एस एस क्या है? तो एक एस से हो जाएगा साहिब, ठीक है, दूसरे एस से हो जाएगा सिंध, और तीसरे से हो जाएगा सुल्तान, ठीक है। ये दोस्तों इंजन के नाम थे साहिब, सिंध और सुल्तान, गलती नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए अच्छा, सभी लोग मुझे बताएंगे हमारे भारत की सबसे तेज ट्रेन वंदे भारत जो है अभी दोस्तों सिटिंग वर्जन में अवेलेबल थी, लेकिन हाल ही में 2000 अगर मैं बात करूं 23 में स्लीपिंग वर्जन इसका शुरू किया गया है, और इसको नाम क्या दिया गया है फटाफट से बताइए। देखते हैं कौन कौन को याद है, क्योंकि करंट अफेयर में ये कवर कराया है मैंने सुबह। वेरी गुड, अमृत भारत इसको नाम दिया गया है। क्या दिया गया है? अमृत भारत इसको नाम दिया गया है। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन हो जाएगा, SSC GD में आने वाले जो है दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट बनेगा आपके लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, which of the following is the SI unit of pressure? निम्नलिखित में से कौन सी दाब का एसआई मात्रक है? क्या वो पार्सेक है, लूमेन है, कैंडेला है और पास्कल है? क्या होगा दोस्तों? ऐसा यूनिट ऑफ प्रेशर का पूछा है, प्रेशर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। पास्कल, पास्कल जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पास्कल हो जाएगा, ठीक है। प्रेशर, प्रेशर मतलब होता है दाब, प्रेशर is equal to होता है, क्या होता है दोस्तों? नॉर्मल फोर्स अपॉन जो है दोस्तों एरिया।
फोर्स अपॉन एरिया, लेकिन नॉर्मल फोर्स, मैंने नॉर्मल फोर्स इसलिए कहा आपको, अगर मैं आपको स्ट्रेस कह देता, स्ट्रेस, तो स्ट्रेस is equal to ये भी होता है फोर्स अपॉन एरिया। अब आप कहोगे सर ये तो दोनों चीज सेम है, दोनों की यूनिट सेम होती है, नो डाउट पास्कल होती है दोनों की यूनिट, क्योंकि दोस्तों दोनों का क्या होगा, जो होगा दोस्तों न्यूटन पर मीटर होगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होगा, सॉरी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होगा, ठीक है, तो पास्कल होगा। लेकिन यहां पे नॉर्मल फोर्स, अब देखिए नॉर्मल क्या होता है, ये सरफेस है, इसके अगर आप परपेंडिकुलर कोई फोर्स लगा रहे हो तब उसको आप क्या कहोगे, प्रेशर कहोगे, क्योंकि ये नॉर्मल लग रहा है, 90 डिग्री पे लग रहा है। लेकिन अगर मैं ऐसे फोर्स लगाऊं तो तब ये दोस्तों ये प्रेशर नहीं कहलाएगा, तब ये स्ट्रेस कहलाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगले सवाल बढ़ते हैं। इसका पीडीएफ मिलेगा? जी हां, इसका पीडीएफ मिलेगा। कैसे मिलेगा आपको? At the rate Gaurav sir testbook आपको क्या करना है, क्या करना है, सर्च करना है टेलीग्राम पे जाके, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, सारे पीडीएफ आपको वहीं पर मिल जाएंगे। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब देखिए आप पूछ रहे हैं who was the leader of the Bardoli Satyagraha. Bardoli Satyagraha के जो है नेता कौन थे? राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी और जो है दोस्तों जीवत राम भगवान दास कृपलानी। जल्दी से बताइए, जेबी कृपलानी जिनको हम लोग कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। कह रहे सर होना चाहिए option number B, very good. जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं वल्लभ भाई पटेल, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल करेक्ट आंसर होंगे। और दोस्तों आपको यह भी याद रखना है, इनको हम लोग आयरन मैन कहते हैं, ठीक है, एवेंजर वाले नहीं, मूवी वाले नहीं, ये असली के आयरन मैन थे दोस्तों, आयरन मैन ऑफ इंडिया, ठीक है। इनको बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा, इन्होंने ही दोस्तों 1928 में बारडोली सत्याग्रह को लीड किया था, और बारडोली सत्याग्रह को जब ये लीड कर रहे थे तो वहां की महिलाओं ने इनको एक उपाधि दी, ठीक है, उपाधि मतलब टाइटल दिया, और ये उपाधि थी सरदार की, ठीक है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ये कहलाने लगे, ठीक है। चले आगे, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। In which Buddhist literature are the teaching of Gautam Buddha included? कह रहे गौतम बुद्ध जो है उनकी शिक्षाओं का संकलन किस बौद्ध ग्रंथ में किया गया? जो है यहाँ पे अभिधम्मा पिताका, मिलिंद पनहो, विनय पिताका और सुत पिताका, किसमें दिया गया है? तो कुछ लोग विनय पिताका कह रहे हैं, कुछ लोग सुत पिताका कह रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो सुत पिताका होगा। एक्चुअली दोस्तों तीन पिताका हैं। अब ये सर तीन पिताका होता क्या है ये हमें बताइए। पिताका का मतलब होता है बास्केट। क्या होता है? पिताका मतलब बास्केट, बास्केट मतलब डोलची, ठीक है, जिसमें दोस्तों आप लोग फल वगैरह सब्जी वगैरह रखते हो वो वाले डोलची, ठीक है। अब त्रि का मतलब क्या होता है? त्रि का मतलब होता है थ्री। तो यहां पे क्या क्या होता है कि तीन जो है दोस्तों ताड़ के पत्ते, कौन से पत्ते? ताड़ के पत्तों पे ये अपने उपदेश को लिखते हैं, ठीक है, मतलब यहां पे पाम लीव्स पर, इंग्लिश में कहेंगे पाम लीव्स पर, और उनको लिखने के बाद इस पिताका पे रख दिया जाता है, मतलब बास्केट में रख दिया जाता है, और इसीलिए इसको त्रिपिताका कहा जाता है। और ये तीन पिताका कौन कौन से हैं? तो विनय पिताका, सुत पिताका और अभिधम्मा, ये तीन पिताका हैं, ये ध्यान रखेगा।
मिलिंद पन्हो दोस्तों एक किताब है। क्या है? मिलिंद पन्हो जो है एक किताब है। ये दोस्तों राजा मिनिंदर के ऊपर है। किसके ऊपर? मिनिंदर के ऊपर है। और मिनिंदर को ही मिलिंद कहा जाता था। और राजा मिनिंदर को ही दोस्तों नागसेन ने, किसने? नागसेन ने जो है दोस्तों क्या करवा दिया था? कन्वर्ट करवा दिया था, बुद्धिस्ट में कन्वर्ट करा दिया था। ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The only state union territory which produce saffron in India is dash. कह रहे हैं भारत में केसर का उत्पादन करने वाला एकमात्र राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? हिमाचल प्रदेश, असम, जम्मू कश्मीर और मेघालय। कह रहे सर जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, तो भाई जम्मू कश्मीर को टिक मार दीजिए। और सबसे बड़ी बात कि 2023 में वापस से जीआई टैग दे दिया गया है। अब आप कहोगे वापस से जीआई टैग दे दिया गया है, इसका मतलब क्या है? देखिए दोस्तों जीआई टैग का अवधि होती है 10 साल की। 10 साल के बाद वापस से आपको रिन्यू कराना पड़ता है और वापस से जीआई टैग मिल गया है किसको? सैफ्रॉन को। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। जम्मू कश्मीर के अभी दोस्तों लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? तो वो है मनोज सिन्हा जी। कौन है? मनोज सिन्हा जी हैं, ये ध्यान रखेंगे। अच्छा लद्दाख, लद्दाख दोस्तों यहां पर 2023 में इधर के भी एक जीआई टैग दोस्तों प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया और वो प्रोडक्ट का नाम क्या था? ये होमवर्क नंबर थर्ड लिख लीजिए, क्लास में किया हुआ है, कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। करंट अफेयर की क्लास में हम लोगों ने किया था। ये देखिए यहाँ पे साक्षी जी ने शायद यहाँ पे आंसर देने की कोशिश की है, बट साक्षी जी ये होमवर्क है, सबको नहीं बताते हैं आंसर, ठीक है। चलिए अनुभव जी बिल्कुल सही, ठीक है, अब तो आप लोगों ने बता ही दिया यहीं पे। अच्छा, India's first pure green hydrogen plant commission in dash. कह रहे हैं कि दोस्तों भारत का पहला पूर्णतः हरित हाइड्रोजन संयंत्र जो है राष्ट्र को डैश में समर्पित किया गया। कहां पे? जोहरत, गुवाहाटी, जमशेदपुर और रांची। क्या होगा यहां पे correct answer? A option, A option कह रहे हैं सर जोहरत होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा जोरहत, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा मैं अगर आपसे ये पूछूं भारत का सबसे बड़ा largest floating solar plant, largest floating solar plant जो है नॉर्थ इंडिया में कहां पे सेटअप किया जाएगा? ठीक है, उत्तर भारत में दोस्तों तैरता हुआ सबसे बड़ा सौर ऊर्जा, वेरी गुड, हरियाणा में। कहां पे? हरियाणा में, याद रखिएगा, कहां पे? हरियाणा में, ये याद रखिएगा, नॉर्थ इंडिया की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, cheetah, cheetah has been reintroduced in which of the following national park as feature the perfect grassland habitat. कह रहे हैं चीते को निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में फिर से शामिल किया गया है क्योंकि इसमें घास के मैदानों का जो है आदर्श निवास स्थान है, ठीक है। क्या वो पेरियार नेशनल पार्क है, कूनो नेशनल पार्क है, कान्हा नेशनल पार्क है और केवलादेव नेशनल पार्क है?
कह रहे सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए कूनो। कूनो तो जी हां, जिन लोगों ने कूनो कहा है उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। कूनो है कहां पे? कूनो है मध्य प्रदेश में, ठीक है, कहां पे है? मध्य प्रदेश। और यहां पे दोस्तों नामीबिया से चीता लाए गए थे, और कहां से लाए गए थे? तो ये लाए गए थे दोस्तों साउथ अफ्रीका से। कहां से? साउथ अफ्रीका से लाए गए थे। और मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टाइगर स्टेट कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा। पेरियार राष्ट्रीय उद्यान आपको कहां पर देखने को मिलेगा? तो ये केरला में देखने को मिलेगा। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान आपको कहां पर मिलेगा? मध्य प्रदेश में। और केवलादेव जो है वो कहां पर मिलेगा? राजस्थान में आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें गलती नहीं करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़े। अगला सवाल आप लोगों के लिए आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है? Who among the following British viceroy partitioned Bengal in 1905? निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश वाइसरॉय ने 1905 में बंगाल का विभाजन किया था? ठीक है, क्या वो Lord Lytton, Lord Hardinge, Lord Curzon और लॉर्ड इरविन? किसने किया था? कर्जन, कर्जन, इस, इसके ऊपर हमारा कर्ज है भाई। इसने दोस्तों खराब डिसीजन लिया था, वो हालांकि बाद में कैंसिल कर दिया गया, लेकिन इसके ऊपर कर्ज है हमारा, ठीक है। चलिए, बड़ा गंदा डिसीजन, ठीक है। 1905 में दोस्तों क्या होता है, ये बंगाल विभाजन का दोस्तों डिसीजन लेता है और इसी का विद्रोह करने के लिए हम लोगों ने दोस्तों एक मूवमेंट की स्टा-, स्टार्ट किया और वो था दोस्तों स्वदेश मूवमेंट। कौन सा था? स्वदेशी मूवमेंट। क्या? स्वदेशी मूवमेंट। क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछा गया कि स्वदेशी मूवमेंट कब शुरू किया गया था, तो सात, अ, अ, सॉरी, सात अगस्त 1905 को। इसलिए हम लोग 7 अगस्त को क्या मनाते हैं? नेशनल हैंडलूम डे। क्या मनाते हैं? नेशनल हैंडलूम डे मनाते हैं। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस हिंदी में कहा जाता है। क्या कहते हैं? राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। हालांकि बंगाल विभाजन का डिसीजन कैंसिल कब हुआ? 1911 में। किसके समय में? लॉर्ड हार्डिंगे के समय में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, the largest hymn of Rigveda is dedicated to which Vedic god? कह रहे हैं ऋग्वेद में जो है सर्वाधिक सूक्त किस वैदिक जो है देवता को समर्पित है? क्या ये अग्नि, इंद्र, वरुण और आदित्य? जल्दी से बताइए। कह रहे सर इंद्र भगवान को सबसे ज्यादा जो है दोस्तों भजन और जो है दोस्तों प्रार्थनाएं समर्पित है। जी हां, बिल्कुल सही कह रहे हैं, इंद्र भगवान करेक्ट आंसर होंगे। देखिए ऋग्वेद की मैं बात करूं तो ये सबसे बड़ा और सबसे पुराना, मतलब ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट, ठीक है, मतलब सबसे पुराना और सबसे बड़ा वेद है, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना इसमें 10 मंडल हैं। क्या है? 10 मंडल हैं, ठीक है। 10 मंडल में से दोस्तों 2 से 8 मंडल पहले जोड़े गए और इनको क्या कहा जाता है सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। जो 2 से 8 जोड़े गए थे इसमें उसको क्या कहा गया है ये आपको बताना है। बाद में 9वां और 10वां जोड़ा गया, ठीक है। क्या जोड़ा गया? 9वां और 10वां बाद में जोड़ा गया मंडल, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
ठीक है, यस, बहुत बढ़िया। नौवां और दसवां जो है बाद में जोड़ा गया। अब आपसे क्वेश्चन देखिए क्या पूछेंगे कि नदी शुक्ता किसमें है और पुरुष शुक्ता किसमें है। तो नदी शुक्ता पुरुष शुक्ता आपका नौवें दसवें में है, ठीक है। उसके अलावा आपसे क्या पूछेंगे कि गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र जो है ये कहां से ली गई है? ये दोस्तों ऋग्वेद से ली गई है। लेकिन सवाल उठता है किस मंडल से ली गई है, तो ये किस मंडल से ली गई है दोस्तों? तीसरे मंडल से ली गई है क्या? फटाफट बताएंगे। और गायत्री मंत्र लिखा किसने था? तो दोस्तों जो है गुरुदेव किसने, जल्दी से बताइए, गुरुदेव जी का नाम बताइए। विश्वमित्र, गुरुदेव विश्वमित्र जी के द्वारा ये लिखा गया है, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, मैं अगर ये पूछूं कि ये गायत्री मंत्र किस देवी को समर्पित है, कमेंट करके बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन ये दोस्तों, सीजीएल लेवल पे अब हम जा रहे हैं, ठीक है, सीजीएल लेवल के क्वेश्चन बनेंगे ऐसे कि गायत्री मंत्र जो है ये किस देवी को समर्पित था, ये आपको बताना है। तो ये दोस्तों सूर्य देवी को समर्पित है, सूर्य भगवान को नहीं, सावित्री, ठीक है, सावित्री सूर्य देवी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इनको समर्पित है, दुर्गा जी को नहीं, सावित्री जी को, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब कई लोग सरस्वती जी कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, गलती नहीं करना है हमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल। अच्छा दोस्तों एक चीज और याद रखिएगा, जो ऋग्वेद पढ़ते थे ब्राह्मण उनको हम लोग क्या कहते थे? होत्री। क्या कहते थे? होत्री, ठीक है। Next question, which of these group has radial symmetry, इनमें से किस समूह की जो है समिति आरी है? क्या वो पोरीफेरा, एनिलिडा, नाइडेरिया या फिर प्लेटीहेलमिन्थेसिस? क्या होगा? सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे हैं और करेक्ट आंसर आपका यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नाइडेरिया या फिर कॉलेंट्रेटा कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला question, which of the following is a primary function of money. देखिए जो निम्नलिखित में से मुद्रा का प्राथमिक कार्य क्या है, ठीक है, क्या वो स्टोर ऑफ वैल्यू या फिर deferred payments, medium of exchange या फिर creation and redistribution of national income via taxation. क्या होगा? सी ऑप्शन कह रहे हैं कुछ लोग, डी ऑप्शन कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका option number C, medium of exchange. मुद्रा की हेल्प से आप क्या कर सकते हो यहां पर दोस्तों, एक्सचेंज कर सकते हो, मतलब विनिमय का माध्यम, ठीक है। अगर आपके पास पैसा है तो आप कोई भी चीज एक्सचेंज कर पाओगे उसके रूप में, ठीक है। उसके साथ आगे बढ़ेंगे, 240 लोग लाइव हैं, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए 300 की तरफ लेके चलेंगे। अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर देखिए, कह रहे former Tata Sons chairman and industrialist dash passed away on 4 September 2022। कह रहे हैं टाटा सन्स के पूर्व अध्यक्ष और उद्योगपति डैश का 4 सितंबर 2022 को निधन हो गया। रतन टाटा, नटराजन चंद्रशेखरन, ना, जो है नारोजी आ, सक, यहाँ पे सकलतवाला और साइरस मिस्त्री। करेक्ट आंसर बताइए।
कह रहे सर साइरस साइरस होने चाहिए और करेक्ट आंसर यहां पर कौन हो जाएंगे? करेक्ट आंसर होंगे Cyrus Mistry is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। Who started the Darul Uloom in जो है देवबंद उत्तर प्रदेश? उत्तर प्रदेश के जो है देवबंद में दरुल उलूम जो है की शुरुआत किसने की थी? मौलवी लियाकत अली, मौलवी अहमदुल्ला, सर सैयद अहमद खान और मोहम्मद कासिम जो है ननातोवी। फटाफट बताइए। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? यहां पर ऑप्शन नंबर फोर मोहम्मद कासिम जो है नानौतवी करेक्ट आंसर होंगे, ये ध्यान रखेगा। अब देखिए उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करता हूं तो आपको ध्यान रखना, मैंने कल भी बताया था कि अयोध्या जो रेलवे स्टेशन है, कौन सा? अयोध्या रेलवे स्टेशन, इसका नाम बदल दिया गया है, अयोध्या धाम कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन कर दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अभी दोस्तों यहां पर इंट्रा चॉपर स्टार्ट हुई है। इंट्रा चॉपर का मतलब होता है एक ही राज्य में दोस्तों क्या होगा, चॉपर की मदद से आप एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हो। और ये स्टार्ट हुआ है बटेश्वर। बटेश्वर जो है ये आगरा में है, तो बटेश्वर से ये चलेगी कहां पर? मथुरा में चलेगी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। The liver is an organ associated with the dash in the body. यकृत शरीर में डैश से संबंधित एक अंग है। किससे है? Skeletal system, excretory system, nervous system और डाइजेस्टिव सिस्टम। किससे संबंधित है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिव कुछ लोग कह रहे सर होना चाहिए नर्वस, तो यहां पे डाइजेस्टिव सिस्टम करेक्ट आंसर हो जाएगा। लीवर की बात कर रहा है, लीवर में प्रोड्यूस होता है बाइल जूस। और मैंने आपसे पूछा भी था एक बार कि अगर बाइल जूस की मात्रा ज्यादा बढ़ जाए तो ये जाके कहां पर स्टोर हो जाता है, जल्दी से बताइए। तो गॉल ब्लैडर में। कहां पे? गॉल ब्लैडर में जो है जाकर स्टोर हो जाता है। अब ये गॉल ब्लैडर है कहां पे, फटाफट से बताइए गॉल ब्लैडर कहां पे प्रेजेंट होता है। जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे ये गॉल ब्लैडर जो है ये कहां पर प्रेजेंट होता है। हाँ, लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड है, बिल्कुल सही बात है। स्टोमक के नीचे, ओके, लीवर के नीचे, ओके, किडनी के ऊपर। बहुत ही बढ़िया, देखने का नजरिया है, ठीक है। तो आप एग्जाम को किस तरीके से देखते हो, ये देखिए इस तरीके से नजरिया पता चल रहा है। कोई कह रहा है स्टोमक के नीचे, हालांकि आंसर सही है, बस देखने का नजरिया अलग अलग है। बहुत ही बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला सवाल, Who among the following Chola king built the Rajrajeshwar temple of Tanjore? निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने जो है तंजोर के राजराजेश्वर मंदिर का जो है निर्माण करवाया था? क्या राजेंद्र चोल तृतीय, राजाधिराज चोल, राजाराज चोल और विक्रम चोल? किसने बनवाया था फटाफट बताइए।
ए ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर सी ऑप्शन होना चाहिए। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? सी ऑप्शन, राजा राज चोल ने इसको बनवाया था। देखिए इसके संस्थापक कौन थे, आपसे कई बार पूछा जाता है कि चोला वंश के, तो आप क्या कहोगे? विजाल्या। कौन थे? विजाल्या। अगर मैं आपसे कहूं कि बताइए पुष्यभूति वंश के, पुष्यभूति वंश के संस्थापक, अब आप कहोगे ये कौन सा वंश है, तो मैं लिख देता हूं वर्धन। वर्धन और पुष्यभूति वंश एक बराबर है, ठीक है, एक ही दोस्तों जो है वंश के नाम है, और इसके संस्थापक थे पुष्यभूति। राजा का नाम पुष्यभूति था और उन्हीं के नाम पर इस वंश का नाम रखा गया। अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पे दोस्तों राष्ट्रकूटा, राष्ट्रकूटा डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे, तो आप कहोगे दंती दुर्गा। कौन थे? दंती दुर्गा जो थे इसके संस्थापक थे। अगर मैं पूछूं कि चालुक्य वंश कौन, चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे, तो आप कहोगे पुलकेशिन प्रथम। कौन थे? पुलकेशिन प्रथम। अगर मैं आपसे पूछूं पल्लवा वंश के संस्थापक कौन थे, तो आप क्या कहोगे? पल्लवा वंश के सिम्हा विष्णु। कौन थे? सिम्हा विष्णु थे, ये आपको ध्यान रखना है। चंदेल वंश के संस्थापक कौन थे, तो चंदेल वंश के संस्थापक ननूक थे। कौन थे? ननूक, ठीक है। तो याद रखिएगा फाउंडर आप लोगों के एग्जाम में एसएससी में खासकर पूछ लिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला question, Which of the following is a unit of the power of lens? Simple सा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक लेंस की क्षमता की इकाई है? डायप्टर, मीटर, न्यूटन, पास्कल। कौन है भाई? कह रहे सर ए ऑप्शन को टिक लगा दो सही हो जाएगा, तो जी हाँ ए को लगा देते हैं, क्योंकि देखिए मीटर तो दोस्तों डिस्टेंस का यूनिट है, किसका है? दूरी का है। न्यूटन जो है दोस्तों ये किसका है? फोर्स का, मतलब बल की इकाई है। पास्कल अभी हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखा था प्रेशर की यूनिट है, मतलब दाब की इकाई है। तो करेक्ट आंसर सिर्फ एक ही बचता है, डायप्टर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला सवाल कह रहे हैं which one of the among the following would expand the most on being heated. निम्नलिखित में से कौन जो है गर्म होने पर सबसे अधिक जो है प्रसार करेगा? वाटर, अल्कोहल, ग्लास और एयर। फटाफट से बताइए। सबसे ज्यादा तो मनुष्य फैलते हैं, जब गुस्सा आती है गर्म होते हैं तो बहुत ज्यादा फैलते हैं, लड़ाई लड़ाई करने जाते हैं ना, <laughs> ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा एयर। एयर को जैसे ही आप गर्म करोगे दोस्तों तो एयर क्या होती है, भागने लगती है, लाइट हो जाती है तो हल्की हो जाती है तो ऊपर की तरफ भागने लगती है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़े, ठीक है, हाँ बिल्कुल, मनुष्य दोस्तों गुस्सा आता है तो फैलने वैलने लगते हैं ना, सबसे ज्यादा तो मनुष्य फैलते हैं, डरते नहीं है तब गुस्से में। <laughs> चलिए हंसी मजाक की बातें हैं। अगला question, purest form of coal is, देखिए कोयले का शुद्धतम रूप क्या है? लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट और पीट। क्या है दोस्तों जल्दी से बताइए, जल्दी जल्दी से बताएंगे सर। यहां पे बिल्कुल जो लोग एंथ्रासाइट कह रहे हैं उनका बिल्कुल सबसे अच्छा जो है दोस्तों एंथ्रासाइट है, सबसे अच्छा बच्चा क्लास का, ठीक है। सबसे खराब बच्चा कौन सा है? खराब मतलब दोस्तों यहाँ पे क्लास में तो आता है लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है लड़कियों से बात करता है, ये नहीं कि आंसर करें, तो ये सबसे खराब है, वर्स्ट, पीट, पीट, पीटो पीटो इसको ये कह रहा है पीट, ठीक है। बिटुमिनस दोस्तों सबसे ज्यादा पाए जाते हैं भारत में, दोस्तों मेहनती लोग ज्यादा पाए जाते हैं, तो बिटुमिनस, ठीक है, बिटुमिनस मोस्ट जो है कोल होते हैं, ठीक है। लिग्नाइट ये दोस्तों भूरे कोल है, ब्राउन कोल है, ये आपको ध्यान रखना है। जो दोस्तों बाहर अफ्रीका से आ जाते हैं, हंसी मजाक की बात है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, ब्राउन कोल मतलब लिग्नाइट, ठीक है, याद रखेंगे। चले आगे, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, name the state of India having lowest density of population as per 2011 census. कह रहे हैं 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाले भारत के राज्य का नाम बताइए। पंजाब, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश। बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन, हाँ इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन कि हम लोग सीधा सीधा बोलेंगे 16 से व्यक्ति 17, दोस्तों 17 से व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर पे मिलते हैं अरुणाचल प्रदेश में, डर लग जाएगा दोस्तों। रात को दोस्तों व्यक्ति नहीं दिखेंगे, एक एक किलोमीटर तो घूमते रहोगे, 16 व्यक्ति पूरे एक किलोमीटर में है, ठीक है, डर लगेगा भाई। दिल्ली में भी डर लगेगा। दिल्ली में कैसे डर लगेगा? एक किलोमीटर स्क्वायर पे आपको कितने व्यक्ति मिलेंगे? 11,000 लोग। भैया 11,000 से ज्यादा मिलेंगे, ठीक है, 11,000 से ज्यादा, डरा देंगे, ये भी डरा देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपके लिए। अच्छा यहां पे क्या क्वेश्चन पूछ रहा है अगला, which of the following word was included in the preamble of the Indian Constitution under the 42nd Amendment Act? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द 42वें संशोधन अधिनियम के तहत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल किया गया? रिपब्लिक, सेकुलर, डेमोक्रेटिक और सोवरेन, कौन सा शब्द जोड़ा गया था? तो यहां पे कह रहे सर पंथ निरपेक्ष होना चाहिए, बी ऑप्शन सेकुलर को जोड़ा गया था। तो तीन शब्द जोड़े गए थे और वो कौन कौन से थे? सो सोशलिस्ट, सेकुलर और क्या जोड़ा गया था दोस्तों? एक शब्द और जोड़ा गया था, वो आप बताएंगे। करेक्ट आंसर यहां पे सेकुलर हो जाएगा, ठीक है, हाँ वेरी गुड, इंटीग्रिटी, ठीक है। अच्छा सभी लोग मुझे बताएंगे फ्रांस से, हम लोगों ने फ्रांस से तीन शब्द लिए थे और वो तीन शब्द आज तक उधार हैं, वो कौन से तीन शब्द हैं जल्दी से बताइए। फ्रांस से भी तो कुछ शब्द लिए गए ना, तीन शब्द, वो कौन से हैं वो आपको बताना है, ठीक है। अच्छा यही है, गलती नहीं करिएगा दोस्तों, सेम है कि नहीं है यही बता दीजिए। कई लोग कह रहे सर सेम है, सेम तो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अच्छा, writ jurisdiction of the high court is exercised under which of the following articles of the Indian constitution? ठीक है, यस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी। जो लोगों ने कहा लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए यहां पर कह रहे हैं भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके तहत उच्च न्यायालय के रिट क्षेत्र अधिकार जो है आ, का प्रयोग किया जाता है? 32, 346, 226 और 21। बिल्कुल हाई कोर्ट जो इस्तेमाल करेगा वो अनुच्छेद 226 के तहत इस्तेमाल करेगा, जो है सुप्रीम कोर्ट मतलब सर्वोच्च न्यायालय इस्तेमाल करेगा तो वो अनुच्छेद 32 के तहत इस्तेमाल करेगा। 21 में तो दोस्तों जीवन जीने की आजादी है। अच्छा मुझे सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि किस दोस्तों अनुच्छेद के तहत इंग्लिश लैंग्वेज को जो है कहा गया है ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज कहा गया क्या या नेशनल लैंग्वेज?
सभी लोग बताएंगे किस अनुच्छेद के तहत कहा गया है। जैसे हिंदी को कहा गया है उसी तरीके से नहीं, हिंदी को तीन सौ तिरालीस के तहत कहा गया है, इंग्लिश को तीन सौ तिरालीस के तहत नहीं किया गया है, गलत हो जाएगा दोस्तों। कृपया करके होमवर्क लिख लीजिए जिन लोगों ने गलत किया है, तीन सौ तिरालीस नहीं होगा। होमवर्क नंबर फोर कमेंट बॉक्स पे, ऐसे क्वेश्चन में गलती मत करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है, यहां पे दो सौ छब्बीस। अगला सवाल है, Qutub Minar was originally four storied, who among the following Delhi Sultanate raise the height to the structured by the adding the fifth storey. कह रहे कुतुब मीनार में जो है मूल रूप से चार मंजिला दोस्तों ये थी, दिल्ली के किस सुल्तान ने पांचवी मंजिल जोड़कर ढांचे की ऊंचाई को बढ़ाया? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक और फिरोज शाह तुगलक। करेक्ट आंसर सभी लोग बताएंगे फटाफट से। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत फास्ट फास्ट बता रहे हैं। फास्ट की जगह आप लोग एफएसटी क्यों लिख रहे हैं, फास्ट लिख दीजिए। <laughs> ठीक है, एफएसटी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ए शायद भूल गए आप, Firoz Shah Tughlaq is the correct answer, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। पांचवी मंजिल इन्होंने बनवाई थी, पूरा किसने किया था? तो पूरा किया था दोस्तों इल्तुतमिश ने बारह सौ बारह में, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who is the author of the book A Confused Mind Story? कह रहे हैं एक A Confused Mind Story पुस्तक के लेखक कौन हैं? पवन सी लाल, साहिल सेठ, डॉक्टर आशु जो है आशुतोष रराविकर और फैजल फारूकी। कौन है? और जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है फटाफट से क्या करेंगे, लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। जो लोग यहां पर सी ऑप्शन सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका यहां पर गलत होगा, साहिल सेठ जो है करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अब देखिए माइंड से याद आया कि आपसे पूछा जाएगा आ, माइंड मास्टर, माइंड मास्टर पूछा जा सकता है। और कोई माइंड से पुस्तक है क्या? माइंड मास्टर, ठीक है, ये किसकी है? विश्वनाथ आनंद जी की। किसकी है? विश्वनाथ आनंद जी की है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़े, ठीक है, हाँ, माइंड मास्टर विश्वनाथ आनंद जी। दूसरा आएगा इग्नाइटेड माइंड, माइंड से और रिलेटेड एक और पुस्तक आ गई इग्नाइटेड माइंड। इग्नाइटेड माइंड किसकी है? ये क्या doctor APJ Abdul Kalam sir ji की है क्या? जल्दी से बताइए। बोले सर एपीजे अब्दुल कलाम सर की है, बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, इतनी जल्दी समय समाप्त हो गया हमें भी नहीं पता चल रहा है, ठीक है। क्या कर रहे हैं आप लोग, इतना जल्दी जल्दी आंसर, सटीक सटीक आंसर क्यों दे रहे हैं आप लोग, हैं? समय का पता ही नहीं चलता है। चलिए बहुत अच्छे तरीके से आंसर किया है, इसी तरीके से तैयारी करनी है। डेली ये क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे। कब होती है? दो से तीन बजे, ठीक है। अब दोस्तों धीरे धीरे जो है दोस्तों इस चैलेंज में हम लोग और जो है क्वेश्चन के लेवल बढ़ाएंगे, तो सीजीएल लेवल का, सीएचएसएल लेवल का भी हम लोग इसमें कवर करेंगे। अगर आप सीजीएल सीएचएसएल का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस क्लास में हम लोग कर लेंगे उसको भी, ठीक है। अच्छा देखिए सुबह छह बजे क्लास होती है डेली करंट अफेयर की, सवा सात बजे होती है सीएसआईआर की, साढ़े आठ बजे मास्टर क्लास और दोपहर को दो बजे जो अभी आप लोग कर रहे हो SSC GD की कर रहे हैं हम लोग क्लास, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा पीडीएफ कहां पर मिलेगी? पीडीएफ अब देखिए क्लासेस आपकी डेली हो रही है। सो देखिए ये दोपहर को दो बजे शुरू हो जाती है, मैं आपके साथ जुड़ता हूं, फिर विनय सर आपके साथ तीन बजे, चार बजे मनोज सर और पांच बजे जो है दोस्तों सौरभ सर आपके साथ जुड़ रहे होते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है दोस्तों आप टेलीग्राम पे मेरे साथ जुड़ सकते हो, at the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है। वहां पर दोस्तों आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा एक चैनल, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे सारे अपडेट्स आपको मिल जाते हैं। आपको दोस्तों प्लेलिस्ट कहां से मिलेगी? प्लेलिस्ट के लिए सिंपली आप क्या करेंगे, यूट्यूब पे चले आएंगे। कहां पे? यूट्यूब पे। और यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC railway by testbook channel पर। किस पे जाना है? Super coaching SSC railway by testbook channel. वहां पे जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको जो है दोस्तों यहां पर सारे प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जिस क्लास की आप तैयारी कर रहे हैं यहां पर आप लोग जुड़ सकते हैं बाकायदा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों सिंपली यहां पर अगर हम बात करें, जो लोग कोर्स के लिए पूछ रहे थे, कोर्स के लिए डायरेक्टली लाइव क्लास पे जाइएगा। इस पे जाने के बाद सबसे पहले तो क्या करेंगे हम लोग, लाइक और शेयर कर देंगे। जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया फटाफट से जल्दी जल्दी से एक बार लाइक और शेयर कर देंगे। और यहां पर देखिए आपको मिलेगा SSC MTS super coaching link, इसको क्लिक करिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। सुपर कोचिंग पे क्लिक करिए, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उस पर जुड़ जाइए। अगर आप लोगों में से कई लोग जो है दोस्तों मल्टीपल एसएससी एग्जाम की तैयारी करें, आपके लिए सबसे बेस्ट है सुपर पैक। सुपर पैक में आप चले जाइए, यहां पर SSC CGL, CHSL, MTS, GD, steno, IMD, Delhi police, CPO, सारे एग्जाम का जो है दोस्तों कोर्सेज मिल जाता है इसमें, ठीक है। आप लोग सारी चीजें जाके एक्सप्लोर कर सकते हो, स्टडी नोट्स, प्रैक्टिस एंटिटी, सारा कुछ देख के यहाँ पर आप लोग प्राइसिंग चेक कर सकते हैं। प्राइसिंग पे जाने के बाद आपको क्या करना है, देखिए छह महीने का आपको मिल रहा है दो हजार एक सौ बयालीस रुपए में। इसमें अप्लाई कर दीजिए coupon code. Coupon code apply क्या करेंगे, G A U R A V M, जैसे अप्लाई करेंगे आप देखेंगे आपको ये एक हजार तीन सौ बानवे रुपए में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।